नमस्कार दोस्तों, आपका इंडियन history चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे ऋग्वेद से संबंधित महत्वपूर्ण बातें के बात बारे में। ये ऋग्वेद में कितने मंडल हैं और उनके रचयिता कौन है? तो ऋग्वेद के जो प्रमुख मंडल उनके रचयिता कौन हैं तो आइए देखते हैं। तो ऋग्वेद का जो द्वितीय मंडल है इससे गृत्सद ऋषि संबंधित हैं। तृतीय मंडल से विश्वामित्र हैं। ऋग्वेद का जो चौथा मंडल है उसे वामदेव ऋषि संबंधित हैं। चौथा मंडल से अन्य ऋषि संबंधित हैं। छठा मंडल से भारद्वाज ऋषि संबंधित है। सातवां मंडल से वशिष्ठ ऋषि संबंधित हैं। आठवां मंडल से कण्व ऋषि व अग्रज संबंधित हैं। नौवां मंडल जो है ऋग्वेद का उसे पवमान या अंगिरा ऋषि संबंधित हैं। प्रथम तथा द्वितीय मंडल जो है वह ऋग्वेद का क्षेपक माना जाता है, जो बाद में जोड़ा गया जोड़ा गया था। अब ऋग्वेद के जो उपवेद कौन कौन से हैं तो ऋग्वेद के उपवेद उपवेद आयुर्वेद हैं, इनके पुरोहित हो, होता होता है। सामवेद का गंधर्व वेद है, इसके पुरोहित उद्गाता होते हैं। ऋग्वेद का धनुर्वेद उपवेद है, जिसके अर्धु पुरोहित होते हैं। अर्थवेद का शिल्पवेद उपवेद है, जिसके ब्रह्मा पुरोहित होते हैं। अब जो वेद होते हैं उनके कौन कौन से ब्राह्मण आरण्यक तथा उपनिषद ग्रंथ होते हैं, तो आइए बात करते हैं ऋग्वेद के बारे में। तो ऋग्वेद के पहले ऐतरेय कौशती इसके ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ऐतरेय कौशिक की आरण्यक ग्रंथ है और ऐतरेय कौशिक की उपनिषद हैं। तो ऋग्वेद के ऐतरेय कौशिक की ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद तीनों ग्रंथ हैं। वहीं यजुर्वेद की बात करें तो इसके ब्राह्मण ग्रंथ तैत्तिरीय तथा शतपथ हैं, आरण्यक तैत्तिरीय बृहदारण्यक तथा शतपथ हैं। और उपनिषद में देखें तो तैत्तिरीय कठ श्वेताश्वतर ईश और बृहदारण्यक उपनिषद हैं। तो ये ऋग्वेद के थे। सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ पंचविश है और आरण्यक जैमिनी छांदोग्य है और उपनिषद छांदोग्य केन है। अर्थवेद की बात करें तो ब्राह्मण ग्रंथ इसका गोपथ है, आरण्यक ग्रंथ इसका कोई नहीं है, उपनिषद इसके प्रश्न मुंडक मांडुक है। तो यह ऋग्वेद से संबंधित है जो इसके ब्राह्मण और आरण्यक और उपनिषद ग्रंथ थे। धन्यवाद मित्रों, यदि आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।